ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं कुम्भ राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक अगस्त से 31 अगस्त यानि की अगस्त दोजार तेईस के महिने के आपकी राशी के महाराशी फल के बारे में कि आपकी राशी वालों के लिए एक अगस्त से 31 अगस्त यानि की अगस्त दोजार तेईस के महिने के समय कैसा रहन पूरा देखें बिलकुल भी वीडियो को आप मिस ना करें जा दोस्तों वीडियो का अगे शुरू करें सबसे पहला आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान बजरंग वली के सच्छे वक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें और कमेंट स्बोक्स में जै बजरंग वली अवश्य लिकें जिससे भगवान बजरंग वली का असरवत आ सके तो चले दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए एक अगस्त से 31 अगस्त यानिकी अगस्त 2023 के महिने का यह महत्पपून समय दोस्तों यह समय ग्रह इस्तिती आपको यह संकेत दे रही है कि अपनी वित्ते योजनाओं संबंदी कारों पर अध को महत्पपून उपलब्दी हासिन होगी बुजुरुगों का अशिरवाद वे इसने पाकर आप और अधिक प्रगर्ती पर आगे बढ़ेंगे दोस्तों साति साथ यह समय आपके लिए लाबकारी है अपने सपने वे कल्पनाएं शाकार करने का यह उत्तम समय है अपनी छमत पर विश्वास रखें बहुत सी परिसानियों का अब हल मिलेगा रिष्टेदारों से संबंदित किसी विवाद के सुलजने से रिष्टों में दोबारा मधूरत आएगी दोस्तों साति सात परिवार के साथ सुक्सुविदा संबंदी वस्तों की खरीदारी में खुशनुमा समय व्यतीत होगा किसी रिष्टेदार के यहां धार्मिक उत्सब में दाने का भी प्रोग्राम बनेगा कहीं फसा हुआ पैसा मिलने से आर्थिक इस्तिती और अधिक बहतर होगी साति सात शामाजिक गति विदियों में आपका सहोग आपको पहचान और मान सम्मान प्रदान कर रहा है आपकी प्रतिभा तथा छमताएं लोगों के सामने उजागर होंगी घर के नवीनी करण संबंदी योजनाय भी बनेंगी और इनके लिए वास्तु के नियमों का प्रियोग करना और अधिक उत्तम रहेगा दोस्तों साति सात यह समय किसी भी कार्र को करने से पहले घर के अनुववी व्यक्तियों की सला आप अवश्चलें सोच समझ कर लिया गया निर्णे आगे चल कर आपको लाब देगा संतान की तरब से भी कोई सुब समचार मिलने से घर में उत्तसव भरा माहोल रहेगा मन मुताबिक समय व्यतित करने से आप फ्रैस और तनाव मुक्त रहेंगे और अपने अंदर एक नई उर्जा का संचार आप महसूस करेंगे दोस्तो साथिसाथ किसी एप्रिय व्यक्ति के घर में आगमन से वातावरन कुछ नकारातमक भी हो सकता है इस तनाव का असर आपकी कारच्छमता पर भी पड़ेगा घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सला वे सयोग आप अवश चलें दोस्तो साथिसाथ अनावशक यात्राओं को आप इस्तकित रखें लोगों के साथ वहवार करते समय सावधान रहें गलत फैमी की वज़े से संबंदों में खटास आ सकती है बच्चे की किसी नकारात्मक गति विदी की वज़े से चिंता रह सकती है परंतु सांति पूर्ण तरीके से समस्या का समाधान भी निकलेगा दोस्तों साथिसाथ किसी प्रकार की निवेस संबंदी गति विदियों को आप इस्तकित रखें अन्य था नुकसान जैसे इस्तिती आ सकती है विद्धार्ती अपनी पढ़ाय के प्रती ज़्यादा फोकस रखें साथिसाथ पडोसियों के साथ संबंद खराब ना होने दें धान रखें कि जरासी गलत फैमी की वज़े से नजदी की मित्रों या भायों के साथ संबंद भी खराब हो सकते हैं तनाव को अपने उपर आप हावी ना होने दें इसका असर आपकी कहरेच्छमता पर भी बढ़ तरीके से समस्या का हल निकालें, किसी अंजान व्यक्ति पर अधिक विश्वास करना आपके लिए नुक्सान दे हो सकता है, फाल्तू के कारों में भी खर्चों की अधिकता रहेगी, साथ यह समय किसी भी प्रकार का महत्पपूर्ण आप निर्ने लेने से बचें, आप किसी द रहका भी आप संपर्क कम ही रखें, आपके लिए बहतर रहेगा, दोस्तो बात अगर आपके लव लाइफ की करें, तो यह समय घर के वातावरण को उचित बनाए रखने में जीवन साती का महत्पपूर्ण योगदान रहेगा, तथा किसी मित्र के मिलने से पुरानी यादे ताजा होंगी, परिवारिक वातावरण उत्तम बना रहेगा, काफी समय बाद रिष्टेदारों से मेल मिलाप खुसी प्रदान करेगी, साती-सात पती-पत्नी के संबंदों में भी कुछ खटी-मीटी नोक-जोक रह सकती है, इसके बाद आपसी संबंदों में और अधिक न लाबदायक साबित होगी, प्रेम संबंदों में नजदी की आएंगी, साती-सात परिवारिक वातावरण, सहयोगा अत्मक तता खुसन मा रहेगा, प्रेम जीवन के द्रिष्टी कोण से यह समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा, इस समय का आप अवश्य ही लाब अगर आपके व्यवसाय और केरियर की करें, तो यह समय नौकरी और व्यवसाय में शकारत्मक पैरणाम आपको प्राप्त होंगे, युवा वर्ग को नौकरी से संबंदित बहीजी गई फाइल का शकारत्मक रिजल्ट प्राप्त होगा, नौकरी पेशा व्यक्तियों को कार् च्छित्र में वर्तमान गति विद्यों पर अपना ध्यान केंदित रखें, क्योंकि इस समय कोई नया काम या योजना कामियाव नहीं रहेगी, महनत जादा और कम पैरणाम जैसी इस्तिती बनी हुई है, कार्रे इस्थल पर किसी से बिना बात वाद विवाद भी हो सकता है, दोस्तों साति सात यह समय यर्स, सटा, आदी जैसे कारों में निवेस आप ना करें, तथा गैर कानूनी कारों में हात ना डालें, किसी प्रकार की इंक्वारी होनी की भी आशंका बन रही है, नौकरी में बहुस वे अधिकारी के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर तनाव हो स वे लोग पूरी एनरजी से काम के प्रती अपना ध्यान दे पाएंगे संगीत शहित्य और कला संबंदिक कारों में आपको सफलता मिलेगी सिर्फ आपको अनुशासित तथा आत्म नियंत्रित रहने की जरूत है कार्य इस्थल तथा विवसाइक इस्थल पर आपकी उपस्तित अनिवार रहें क्योंकि आपकी लापरवाही से कर्मचारी भी काम पर ध्यान नहीं देंगे निवेस संबंदी किसी भी प्रकार की योजनाओं को क्रिया निवेंत करने से पहले सभी पहलूँ पर विचार विमर्स आप जरूर करें साथ साथ काम काज में बहुत अधिक वेस् कुछ ठोस तथा महत्पपोन निर्ने भी लेंगे और उन्हें पूरा करने में आप सफल भी रहेंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय रक्त संबंदी कोई समस्या हो सकती है आप लापरवाही ना बरत और अपनी जांच अवश्य कराएं खास तोर पर महिलाएं अपने स्वास्थ के प्रती अधिक जाग रुक रहें क्योंकि किसी प्रकार के इंफेक्शन की भी आसंका लग रही है गैस वे पेट दर्द संबंदी सिकायत रह सकती है खान पान पर नियन तढ़ रखें आयरुव कारे चमता पर भी पड़ेगा मेडिटेशन में कुछ समय आप व्यतीत करें आपके स्वास्थ के लिए बहुती अच्छा रहेगा